किसान कल्याण की गारंटी मोदी जी की और उन्हें जिताना।
ये है हमारी भी गारंटी।
कमल का बटन दबाएँ, भाजपा को जिताएँ।
जंग की खबरों के बीच आज हम इजराइल और ईरान के बीच तनाव के बारे में बात करेंगे। जाहिर है कि इजराइल और ईरान के बीच लगातार दूरी बढ़ती ही जा रही है। यह जंग दुनिया को चौंका देने वाली है, क्योंकि जो आज इस वक्त एक दूसरे से खून के प्यासे बने हुए हैं, उनके रिश्तों की शुरुआत कभी दोस्ती से हुई थी। दोस्ती इकतीस सालों की और दुश्मनी 45 साल की। ये दुश्मनी अब भी जारी है। अब तो अब तो यह कहना भी गलत नहीं होगा कि दोनों के बीच जंग हो सकती है और इसकी शुरुआत भी हो चुकी है। वहीं इस जंग से पूरी दुनिया पर थर्ड वर्ल्ड वॉर का खतरा भी मंडरा रहा है। दोनों देशों के एक दूसरे पर किए जा रहे हमलों का और देशों पर क्या असर होगा, इसका तो शायद ही किसी को कोई अंदाजा हो। आज हम इनकी दोस्ती से लेकर दुश्मनी तक के सफर के बारे में बात करेंगे। नमस्कार, मैं हूं ज्योति राघव और आप देख रहे हैं Janta Darbar News.
दुश्मनी से पहले दोस्ती का इतिहास। कई साल से चल रही है इजराइल ईरान की वॉर। क्या भारत पर भी मंडरा रहा है खतरा?
एक अप्रैल को इजराइल ने सीरिया की राजधानी दमिश्क में ईरानी एम्बेसी के पास हमला किया था और फिर ईरान ने इसका जवाब देने की धमकी दे दी और लगभग 12 दिनों बाद ही ईरान ने इजराइल पर एक बड़ा हमला कर दिया। ईरान ने इजराइल पर 300 से ज्यादा ड्रोन और मिसाइल से हमला किया, लेकिन इस हमले में इजराइल को कोई बड़ा नुकसान नहीं हुआ। इसके बाद फिर इजराइल ने भी ईरान पर हमला कर दिया, जिसमें ईरान के कई ठिकानों को निशाना बनाया गया। हालांकि ईरान ने अभी तक इस हमले में कोई कार्रवाई नहीं की है। ईरान का दावा है कि ज्यादातर ड्रोन और मिसाइल को उसने मार गिराया। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यह है कि ईरान ने इजराइल पर जवाबी पलटवार क्यों नहीं किया। इजराइल हमले को लेकर ईरान के विदेश मंत्री हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान ने कहा है कि हमले में अभी तक इजराइल का सीधा हाथ नहीं मिला है, इसलिए ईरान ने कोई कार्रवाई नहीं की है। उन्होंने कहा कि अगर इजराइल ने कोई दुस्साहस किया तो करारा जवाब जरूर मिलेगा। आपको बता दें कि इजराइल ने शुक्रवार की सुबह ईरान के नौ ठिकानों को मिसाइल और ड्रोन से निशाना बनाया था। इजराइल ने ईरान के उस शहर को निशाना बनाया था जो जंग के लिहाज से उसके लिए बेहद अहम है। इजराइल ने ईरान के इस्फहान प्रांत को टारगेट किया। क्या आप जानते हैं कि तेहरान और मशहद के बाद इस्फहान ईरान का तीसरा सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला शहर है। इस्फहान को मिलिट्री कैपिटल भी कहा जाता है। इस्फहान के ईरान की कई न्यूक्लियर साइट्स मौजूद है। वहीं उस रात ईरान के इजराइल पर ड्रोन और मिसाइल से किए गए हमले ने सबकी नजरें अरब दुनिया के आसमान पर टिका दी। पिछले छह महीनों से इजराइल हमास युद्ध के कारण पूरी दुनिया की नजरें अरब क्षेत्र पर हैं।
दुनिया भर में ईरान के इस हमले को बहुत ध्यान से देखा जा रहा है। रात में अलग-अलग समय पर ये हमले किए गए। इजराइल इस हमले के खिलाफ अपने सहयोगियों की मदद से अपनी रक्षा करने में कामयाब रहा। वहीं इजराइल की ओर से जारी बयान में बताया गया कि कुछ ड्रोन और मिसाइल उसने अपने आधुनिक सुरक्षा प्रणाली की बदौलत मार गिराए, जबकि कुछ को इजराइल की सीमा में आने से पहले ही अमेरिका समेत दूसरे सहयोगियों की मदद से गिरा दिया गया। अमेरिका, ब्रिटेन और फ्रांस तीनों ही पश्चिमी देश हैं, लेकिन मध्य पूर्व के एक मुस्लिम देश जॉर्डन की ओर से ईरान के ड्रोन और मिसाइल हवा में मार गिराने की घटना के बाद न केवल पाकिस्तान बल्कि दुनिया के अलग-अलग मुस्लिम देशों में सोशल मीडिया पर कुछ लोगों ने हैरानी जताई है। वहीं सूत्रों के अनुसार भारत के लिए ये स्थिति और परेशानी वाली हो सकती है, क्योंकि ईरान और इजराइल दोनों से भारत के अच्छे संबंध हैं। साथ ही पश्चिमी एशियाई देशों में अच्छी खासी तादाद में भारतीय भी रहते हैं। उनका मानना है कि ईरान और इजराइल का संघर्ष भारतीय अर्थव्यवस्था को भी प्रभावित कर सकता है। ईरान के हमले के बाद ही भारत के विदेश मंत्रालय ने एक बयान जारी करके चिंता जताते हुए दोनों मुल्कों से कूटनीतिक रास्ते पर चलने के लिए कहा था। भारत ने अपने नागरिकों के लिए ट्रैवल एडवाइजरी जारी की थी और इन दोनों देशों की यात्रा नहीं करने के लिए कहा था। ईरान और इजराइल के संघर्ष के बीच भारत की सबसे बड़ी चुनौती इन देशों और पश्चिम एशियाओं के अन्य देशों में रह रहे अपने लाखों नागरिकों की सुरक्षा है। भारत सरकार ने ट्रैवल एडवाइजरी जारी करके इजराइल और ईरान की यात्रा करने को लेकर कोई पाबंदी नहीं लगाई है, लेकिन एहतियातन नागरिकों से यात्रा करने से बचने को भी कहा है। इस समय इजराइल में करीब 18,000 भारतीय है, जबकि ईरान में 5 से 10,000 भारतीय रह रहे हैं। अब बात करें कैसे दोनों की दोस्ती हुई थी और कैसे दोनों एक दूसरे के दुश्मन बन गए, तो बात है सन 1948 की। इस समय इजराइल का काफी वजूद था, लेकिन वजूद में आने के बाद भी उसे काफी चुनौतियों का सामना करना पड़ा। दुनिया के ज्यादातर देशों ने तब इजराइल को मान्यता देने से ही इनकार कर दिया था। खासकर मिडिल ईस्ट के मुस्लिम देश इजराइल के सख्त खिलाफ थे, लेकिन तब ईरान ने इजराइल को मान्यता दी थी। तब ईरान ने यहूदियों की भी अच्छी तादाद थी। मान्यता मिलने के बाद इजराइल ने ईरान को हथियारों की सप्लाई शुरू की और ईरान ने बदले में इजराइल को तेल देना चालू किया। रिश्ते कुछ इतने अच्छे हो गए कि दोनों देशों की खुफिया एजेंसियों ने टेक्नोलॉजी से लेकर जॉइंट ट्रेनिंग तक किए। आमतौर पर दो देशों के बीच विवाद तब होता है जब दोनों की सीमा एक दूसरे से लगती हो और उनमें अपने-अपने एरिया समेत कई बातों को लेकर अनबन हो।
लेकिन ईरान और इजराइल के बीच ऐसा कुछ भी नहीं था। लेकिन ईरान में इस्लामिक क्रांति की शुरुआत क्या हुई? इजराइल के साथ ईरान के रिश्ते खराब होने लगे। खुमैनी ने अमेरिका और इजराइल को शैतानी देश कहना शुरू कर दिया और मुस्लिम राष्ट्र की मांग उठने लगी। सन उन्नीस सौ नवासी में ईरान पूरी तरह से मुस्लिम राष्ट्र बन चुका था और इसी के साथ इजराइल के साथ ईरान के रास्ते अलग हो गए। दुश्मनी की लकीर लंबी होती चली गई। इस्लामिक क्रांति के बाद दोनों देशों के बीच आवाजाही बंद हो गई। एयर रूट को पूरी तरह से बंद कर दिया गया। दोनों देशों के कूटनीतिक संबंधों पर भी विराम लग गया। तेहरान के इजरायली दूतावास को फिलिस्तीनी दूतावास में बदल दिया गया और फिर दोनों ही देशों ने अब एक दूसरे को मान्यता देना ही बंद कर दिया। आगे चलकर रिश्ते और भी खराब हुए जब ईरान ने इजराइल के विरोधी सीरिया, यमन, लेबनान जैसे देशों को हथियारों की सप्लाई शुरू कर दी। 80 के दशक में इस्लामिक जिहाद नाम के आतंकी संगठन का ईरान ने खुलकर सपोर्ट किया, जो फिलिस्तीन के नाम पर ईरान से टकरा रहा था और अभी तक दुश्मनी की कहानी लगातार जारी है। दोनों के बीच में टकराव लगातार बढ़ता ही जा रहा है और स्थिति यह हो गई है कि अब जंग हो सकती है। अगर हम अब दोनों के बीच में तनाव और बढ़ता है तो निश्चित तौर पर भारत के लिए परेशानी हो सकती है। अब अगर ईरान और इजराइल के बीच जंग जैसे हालात बने तो फिर भारत के लिए लंबे समय तक तटस्थता वाली नीति पर बने रहना भी मुश्किल हो सकता है। अब ऐसे में भारत का क्या कदम होगा, सबके मन में यह भी सवाल है। अगर भारत को इजराइल और ईरान में किसी एक को चुनना पड़ा तो आखिर किसको चुनेगा? क्या भारत दोनों से अच्छे संबंध बना पाएगा, रख पाएगा? खैर, यह तो आने वाला समय ही बता पाएगा। तब तक के लिए आप देखते रहिए Janta Darbar News. मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।
लाखों की संख्या में श्रद्धालु पहुँचे अयोध्या।
बरसों की प्रतीक्षा के बाद हमारे अयोध्या का गौरव लौटा है। नहीं तो पहले टेंट, टूटे घाट, गंदगी, कोई फैसिलिटी नहीं। और अब काशी देखो, केदारनाथ देखो, उज्जैन देखो, सोमनाथ देखो, सब भव्य, दिव्य।
और मोदी जी कहते हैं ये तो बस ट्रेलर है, आस्था का परचम लहराता रहे। ये है मोदी की गारंटी। इसलिए हमारा पहला वोट मोदी को।
ये है हमारी भी गारंटी।
कमल का बटन दबाएँ, भाजपा को जिताएँ।